आयु कैसे निकालें? साथियों, हम देखते हैं कई बार हमें जब बैंक का फॉर्म भरना हो, हम लाइन में खड़े हैं और एकदम हमारे से बैंक एम्प्लॉय पूछता है कि आप बताइए कि इस तारीख को आपकी आयु कितनी थी या आज की तारीख में आपकी आयु कितनी है। तो देखिए हम कैसे आयु को निकालें। ऐसी परिस्थिति कहीं भी आ सकती है, चाहे बैंक की लाइन में हो, चाहे कहीं एडमिशन ले रहे हो, चाहे कोई फॉर्म भरना हो या कहीं भी कुछ सबमिट करना है, तो हमें डेट ऑफ बर्थ तो लिखनी ही पड़ती है। और डेट ऑफ बर्थ के साथ हमें ये भी मेंशन करना पड़ता है कि हमारी आज की तारीख में या उस जो एक तारीख है उस तारीख को हमारी आयु कितनी थी। तो इसमें दो चीज़ें चाहिए हमें। क्या चाहिए? एक तो चाहिए हमें डेट ऑफ बर्थ, दूसरी हमें चाहिए आज की तारीख या ऐसी तारीख जिसको हमें अपनी अपनी जो आयु निकालनी हो। आइए एक एग्जाम्पल समझते हैं कि कैसे निकालेंगे। आज की तारीख जो है वो हमें चाहिए और उसके बाद में उसमें लेस करना है हमारी जन्म दिनांक। पहले उदाहरण में हम देखते हैं कि एक बालक है मोहित। मोहित एक लड़का है जिसकी जो है जन्म दिनांक है तेईस दो नाइनटीन नाइन्टी सेवन। अब ये चौबीस चार दो हज़ार बाईस आज की तारीख है, उस तारीख को हम मालूम करें कि इसकी आयु कितनी है। इसको फॉर्म भरना है और अपनी आयु आज की तारीख में लिखनी है। तो मालूम करते हैं कैसे करेंगे हम। एक तो लिखने का पैटर्न क्या होगा, पहले हम ईयर्स लिखेंगे, फिर मंथ्स लिखेंगे और फिर लिखेंगे हम डेज। तो हमने ये आज की डेट लिखी है, इसमें हमने चौबीस चार दो हज़ार बाईस इस ढंग से लिखा है। डेट ऑफ बर्थ कैसे लिखी हमने, तेईस दो नाइनटीन नाइन्टी सेवन यानी उन्नीस सौ तिरानवे कैसे लिखा है हमने। अब हम लेस करें सीधा सीधा चौबीस में से हमने तेईस को लेस किया तो ये वन आ गया, फोर में से टू को गया टू आ गया, और यहाँ से लेस किया तो ट्वेंटी फाइव आ गया। परंतु तब आया जब हमारे पास क्या था, एकदम सीधा सिस्टम था। लेकिन अगर ये आपस में नहीं लेस हो पाए तो कैसे करेंगे, चलिए एक उदाहरण से और समझते हैं। यहाँ हमने वैसे लिखा ईयर्स, मंथ्स और डेज। आयु निकालने की जो दिनांक है वो हमारे पास है इक्कीस नौ दो हज़ार इक्कीस। जन्म तारीख क्या है वो हमारे पास है छब्बीस बारह उन्नीस सौ नब्बे। अब आप देखिए इक्कीस में से छब्बीस जो है वो लेस नहीं हो सकते हैं, तो हम क्या करेंगे, ऐसी परिस्थिति में हम वन मंथ को कैरी करेंगे। वन मंथ का मतलब थर्टी डेज। तो जैसे हमने यहाँ लिया तो ट्वेंटी वन में हम क्या करेंगे, प्लस करेंगे। कितने प्लस करेंगे, थर्टी प्लस करेंगे। थर्टी प्लस करते ही हमारे पास क्या आ गए, फिफ्टी वन हो गए। अब फिफ्टी वन में से हमें क्या लेस करना है, हमें ट्वेंटी सिक्स लेस करना है, तो हमारे पास क्या हो गया, ट्वेंटी फाइव बच गया। अब हमने जब यहाँ से लेस किया था थर्टी, थर्टी का मतलब वन मंथ को लेस किया था, तो हमारे पास मंथ कितने बच गए थे, एट बच गए थे। नाइन में से एक वन मंथ इधर चला गया थर्टी डेज के रूप में, हमारे पास एट मंथ बच गए हैं। अब एट मंथ में भी ट्वेल्व मंथ तो लेस हो नहीं सकते हैं, तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमें मंथ लेने पड़ेंगे। जब मंथ लेते हैं तो पूरे ट्वेल्व मंथ लेते हैं, यानी वन ईयर लेते हैं। देखिए हमने जैसे दो हज़ार इक्कीस है, इसमें से पूरा वन ईयर लिया, तो यानी ट्वेल्व मंथ ले लिए, तो हमारे पास क्या हो गए, जो इसमें ट्वेल्व मंथ लिए तो हमारे पास ये ट्वेल्व मंथ ऐड करती है, हमारे पास हो गए ट्वेंटी मंथ। अब ट्वेंटी मंथ में से हमने जो है ट्वेल्व को हमने जो है लेस किया तो हमारे पास क्या आ गए, एट आ गए। और नेचुरली जब हमने वन ईयर हमने इधर कर दिया, ट्रांसफ़र कर दिया, तो हमारे पास क्या बच गया यहाँ, ये हमारे पास बच गया जीरो, यानी टू थाउजेंड ट्वेंटी। अब टू थाउजेंड ट्वेंटी में से हमने क्या किया, उन्नीस सौ नब्बे को हमने लेस कर दिया तो हमारे पास क्या आ गया, ये आ गया थर्टी, यानी हमारी जो एज आ रही है वो आ रही है थर्टी ईयर्स एट मंथ और ट्वेंटी फाइव डेज। तो देखिए कितना आसान है, बस फार्मूला ध्यान ध्यान क्या रखना है, पहले ईयर्स लिखना है, मंथ्स लिखना है, डेज लिखना है, और यहाँ जैसे भी हमें कैरी करना होता है तो डेज में हम थर्टी मंथ डेज को कैश कर कैरी करते हैं और मंथ के अंदर जो है हम जो है ट्वेल्व मंथ को कैरी करते हैं और लेस करते हैं बड़े ईजी तरीके से। तो इस ढंग से हम जो है आयु निकाल सकते हैं। तो देखिए अब आप कितना ईजी होगा आपके लिए, बैंक में फॉर्म भरना हो, कहीं भी अपनी डेट ऑफ बर्थ के हिसाब से आयु मेंशन करनी हो, आप बड़े ईजी तरीके से कर सकते हैं। Thanks.